फोरहेड पे आईब्रो के ऊपर scar था और अभी से लगभग दस महीने पहले, नौ या दस महीने हो गए हैं, अप्रैल में सर्जरी हुई थी लास्ट ईयर।
जी। हाँ। जी।
और अभी हम लोग जो देख रहे हैं वो बहुत हद तक ठीक हो गया है, क्योंकि बहुत इरेगुलर सा बिजारे टाइप का scar था आपका। तो अभी एक सेशन अभी हम लोग और लेज़र करते हैं। अच्छी बात यह है कि जो लोग फॉलोअप में रहते हैं, जैसे आप हैं, मतलब फ्रिक्वेंटली फोटोग्राफ्स भेजते रहते हैं और फिर तो बहुत हद तक उनका रिजल्ट हम लोग अचीव कर पाते हैं।
हम्म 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 हम्म।
कुछ लोग सर्जरी करा के फिर एकदम डिसअपियर हो जाते हैं, तो वैसे में रिजल्ट उतना तक नहीं मिल पाता है। जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, जैसे सिलिकॉन जेल सीट यूज़ कर रही हैं, कर रही थी पहले आप, एक महीने शुरू में यूज़ किए थे, उसके बाद एंटी scar कुछ मेडिसिन यूज़ कर रही हैं।
हम्म। वो एक ही महीना दिए थे यूज़ करने। हम्म। हाँ हाँ।
हाँ, और लेज़र का कुछ सेशन, जिसमें कि आज एक सेशन हम लोग और कर रहे हैं, तो जिस तरह का आपका scar था उसके नज़रिए से देखें तो रिज़ल्ट काफ़ी है।
जी।
आपको कैसा लगता है?
बहुत हद तक बहुत अच्छा मतलब जैसा था उससे तो।
बहुत अच्छा। लोग भी अप्रिशिएट करते हैं कि कहाँ गया scar.
हाँ हाँ।
हाँ, क्योंकि थोड़ा सा गड्ढे के हमको याद आ रहा है, थोड़ा डिप्रेशन भी था इसमें।
हाँ हाँ हाँ।
और कैसे हुआ था उस समय ये scar?
मतलब कार एक्सीडेंट हो गया था।
हम्म, हम्म, हम्म। तो ठीक है, इसमें और अभी हम लोग कुछ और बेहतर कर पाएंगे इसको। एक या दो सेशन, जिसमें एक सेशन आज कर रहे हैं और एक session final session two three months के बाद लेज़र का करेंगे।
ठीक है।
कई लोग डिमांड करते हैं हमसे कि फॉलोअप रिजल्ट पेशेंट्स का बताया करें, दिखाया करें।
जी।
तो चूँकि हर पेशेंट बहुत दिनों तक फॉलोअप में नहीं रहते हैं। हाँ, आपका scar भी उस तरह का है कि आपको एक साल डेढ़ साल तक रहना चाहिए था फॉलोअप में, और आप हैं भी, तो ये लॉन्ग टर्म रिजल्ट आपके उस scar का है जो पहले बहुत प्रोमिनेंट था। इसी जगह नाक के ऊपर आई के कॉर्नर के पास scar था बड़ा सा, और एक scar था आपका यहाँ पे। एक सप्ताह पहले scar revision surgery की गई थी, आज स्टिच निकाले हैं और दोनों जगह अच्छा लग रहा है, scar ख़त्म हो गया।